नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। आइए देखते हैं देश विदेश की प्रमुख खबरें। छिंदवाड़ा में पेट्रोल पंप से बिना पैसे दिए भाग रहे बोलेरो के ड्राइवर ने एएसआई को रौंदा, मौत हुई। युगांडा में विदेश मंत्री जयशंकर व मालदीव समकक्ष मूसा जमीर के बीच मुलाकात। महुआ को खाली करना होगा बंगला, हाई कोर्ट में याचिका खारिज हुई। आईआईटी कानपुर पीएचडी स्कॉलर का शव हॉस्टल में मिला, एक माह में तीसरी मौत। सिंगापुर में भ्रष्टाचार के आरोपों के बाद भारतीय मूल के मंत्री ईश्वरन का इस्तीफा। मणिपुर में पिता पुत्र समेत चार लोगों की हत्या, इंफाल में विरोध प्रदर्शन। जर्मनी में भारी बर्फबारी से सड़क यातायात और उड़ानें प्रभावित। न्याय यात्रा असम पहुंची, राहुल बोले देश में सबसे भ्रष्ट है असम की सरकार। विदेशी पर्यटकों के जरिए भारत में फंडिंग कर रहे हैं खालिस्तानी आतंकी। दिल्ली में पानी भरने से इनकार करने पर दो लोगों ने साथ रह रहे व्यक्ति की हत्या की। फ्लाइट्स की देरी पर थरूर और सिंधिया आमने सामने, मोदी सरकार निर्मित आपदा, थरूर ने कहा। थरूर दूसरी दुनिया में है, सिंधिया ने कहा। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।